24 सितंबर की सुबह जब पूरा शहर सो रहा था, तब Mahipalpur के एक mobile शोरूम में कुछ ऐसा हुआ जिसने हर किसी को हैरान कर दिया। तीन चोरों ने मिलकर शटर का ताला तोड़ा और चंद मिनटों में ही शोरूम को पूरी तरह से लूट लिया। चोरी की यह घटना CCTV कैमरे में कैद हो गई है और अब पुलिस इन चोरों की तलाश में जुटी हुई है। घटना सुबह चार बजे की है, जब चार चोर स्विफ्ट कार में आए। उन्होंने लोहे के रॉड का इस्तेमाल करते हुए शोरूम के शटर का ताला तोड़ा। यह सब इतने बेखौफ अंदाज में किया गया कि पास पड़ोस में किसी को भनक भी नहीं लगी। तीन चोर दुकान के अंदर घुसे और सीधे मोबाइल फोन पर हाथ साफ कर लिया। इन चोरों ने 25 लाख रुपए से अधिक के सैकड़ों मोबाइल बोरी में भरे और चार मिनट के अंदर ही वहां से फरार हो गए। Mahipalpur इलाका अब इस तरह की वारदातों के लिए नया नहीं रहा। कुछ दिनों पहले भी इसी इलाके में चोरों ने इसी तरह का हमला किया था, जहां से लाखों रुपए के मोबाइल फोन गायब हो गए थे। ऐसा लगता है कि इन चोरों के हौसले इतने बुलंद हो गए हैं कि उन्हें पुलिस पेट्रोलिंग की भी कोई फिक्र नहीं है। अब Mahipalpur के इस शोरूम चोरी की इस घटना के बाद पुलिस तेजी से जांच में जुटी हुई है। CCTV फुटेज की मदद से चोरों की पहचान की जा रही है। घटना ने इलाके के दुकानदारों में भी डर का माहौल पैदा कर दिया है। कई दुकानदार अब अपनी सुरक्षा के लिए अतिरिक्त कदम उठा रहे हैं, जैसे कि शटर पर डबल लॉक और अंदर सिक्योरिटी सिस्टम लगवाना। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि आखिर इन चोरों को इतनी हिम्मत कहां से मिली? दिन के उजाले में जहां हर गली में पुलिस पेट्रोलिंग की जा रही होती है, वहां इस तरह की चोरी की वारदातें कैसे हो रही है? आखिर क्या Mahipalpur अब चोरों का नया निशाना बन गया है? इस घटना ने न केवल पुलिस को बल्कि इलाके के हर दुकानदार और नागरिक को सतर्क कर दिया है। खैर, आपकी इस पर क्या राय है? आप कमेंट करके कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा।